दोस्तों, इस वीडियो में हम एक ऐसे शेयर के बारे में बात करने वाले हैं जिसने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट यहाँ पर रिसेंटली यहाँ पर डिक्लेयर किए हैं और उसके बावजूद सरकार ने यहाँ पर जो फैसला किया है जिसके कारण इस शेयर के अंदर आज आपको 10% की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर फाइनेंशियल नंबर्स को भी एनालिसिस करें तो फाइनेंशियल नंबर को भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने आपके सामने क्वार्टर फोर और क्वार्टर थ्री के फाइनेंशियल नंबर्स ओपन कर रखे हैं, जिसमें आप कंपनी की अगर टोटल इनकम को यहाँ पर देखेंगे तो टोटल इनकम भी यहाँ पर पाँच लाख तिरानवे हज़ार दो सौ पच्चीस से बढ़कर छः लाख छियानवे हज़ार दो सौ उनसाठ हो गई है। तो ऑलरेडी कंपनी के टोटल इनकम में तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है। साथ ही साथ अगर आप पीबीटी यानी कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर आपको थोड़े से रेशियोज गड़बड़ाते हुए देखने को मिलेंगे। प्रॉफिट बिफोर टैक्स हमको यहाँ पर डिक्रीज होते हुए देखने को मिला है, यानी कि क्वार्टर थ्री के अंदर जो पीबीटी चौरासी हज़ार दो सौ पंचानवे था वो घटकर बयालीस हज़ार दो सौ चौंसठ रह गया है। लेकिन इन सब के बावजूद नेट प्रॉफिट के अंदर किसी प्रकार का कोई इम्पैक्ट आपको देखने को नहीं मिला है। नेट प्रॉफिट जो यहाँ पर कंपनी ने क्वार्टर थ्री के अंदर सैंतीस हज़ार आठ सौ बयालीस का बुक किया था वो बढ़कर इक्यावन हज़ार दो सौ बीस का हो गया है। और ये सारे फिगर रुपीज़ इन लैक्स में हैं, तो इनको कैलकुलेट करके आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे बढ़ना चाहूँगा और ये भी बताना चाहता हूँ आपको कि कंपनी ने जो अपने फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर करे हैं वो अभी तीन दिन पहले यानी कि तीन मई 2021 के दिन ही डिक्लेयर करे हैं और जब से यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं उसके बाद से कंटिन्यू आपको इस शेयर्स के अंदर लगभग कभी पाँच परसेंट की तो कभी दस परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। शेयर होल्डिंग्स पैटर्न्स को भी अगर हम चेक करें तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को किसी प्रकार से यहाँ पर चेंजेस नहीं किया है और पब्लिक होल्डिंग्स भी में भी आपको किसी प्रकार का यहाँ पर चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। अब बात कर लेते हैं एनएसई के आज के ट्रेडिंग सेशन के बारे में। तो अभी मार्केट जब तक ओपन है तब तक 10 बजे तक अगर मैं बात करूं तो 10 बजे तक ही इस शेयर के अंदर छः करोड़ बारह लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस क्वांटिटी ट्रेड हो चुकी है और एनएसई के अंदर टॉप पे ये शेयर आज बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, नाम तो आप समझ ही गए होंगे, लेकिन अगर आप नहीं भी समझें तो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। उसके पहले अगर आप डिलीवरेबल बेस काम देखेंगे तो 44.60% यानी कि लगभग 45% के करीबन आज आपको इसके अंदर काम देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आईडीबीआई बैंक लिमिटेड के बारे में। आईडीबीआई बैंक लिमिटेड के अंदर आज आपको 10% की तेज़ी देखने को मिली है और इस 10% की तेज़ी के पीछे की वजह क्या रही है उसे भी बताएंगे, लेकिन सिर्फ उस वजह के कारण आप इस शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करें, इसलिए मैंने आपको कंपनी के यानी कि आईडीबीआई बैंक के पहले फाइनेंशियल नंबर्स भी आपके साथ शेयर करें।
अगर आज के आईडीबीआई के हम नंबर्स की बात करें तो आज आईडीबीआई का शेयर्स इकतालीस रुपये तीस पैसे पर ओपन हुआ, तिरयालीस रुपये पचास पैसे का इसने हाई बनाया और चालीस रुपये पैंतीस पैसे का इसने लो बनाया। अगर आप इसकी करंट शेयर प्राइस देखेंगे तो चालीस रुपये पैंतीस पैसे पर यह ट्रेड कर रहा है, लगभग साढ़े छः परसेंट की तेजी वीडियो बनाने तक यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। इसी के साथ में अगर कल की क्लोजिंग की बात करें तो कल आईडीबीआई का शेयर सैंतीस रुपये पंचानवे पैसे पर क्लोज हुआ था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि एनएसई और बीएसई के अंदर आईडीबीआई आज टॉप पर बना हुआ है। ना ही आपको वहां पर यस बैंक देखने को मिल रहा है और ना ही आपको पीएनबी बैंक देखने को मिल रहा है। आईडीबीआई बैंक आज टॉप पर आ गया है और सबसे बड़ी बात, चालीस रुपए का ये शेयर आपको आने वाले टाइम में भी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। अगर हम आईडीबीआई बैंक के 52 वीक के हाई की बात करें तो इस साल तो इसने अपने 52 वीक के हाई को छुआ तक नहीं है। सात जुलाई 2020 के दिन ही आपको आईडीबीआई बैंक का 52 वीक का हाई देखने को मिला था, जो कि छप्पन रुपये बीस पैसे का इसने बनाया था। लेकिन अब यहां से उम्मीदें लगा सकते हैं कि आईडीबीआई बैंक वापस अपने 52 वीक के हाई को अचीव कर सकता है, क्योंकि कैबिनेट की तरफ से यहां पर जो आईडीबीआई बैंक को लेकर न्यूज़ निकल कर आई है उसका इम्पैक्ट आपको आने वाले दो तीन ट्रेडिंग सेशन तक देखने को मिल सकता है। तो आइए अब उस न्यूज़ की तरफ भी चल, चलते हैं जिसके कारण आज आपको आईडीबीआई बैंक के अंदर 10% की तेजी देखने को मिल रही है। IDBI bank strategic disinvestment plan approved by cabinet. जी हाँ दोस्तों, कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल मिल गई है यहाँ पर आईडीबीआई बैंक को डिसइन्वेस्टमेंट प्लान की। तो यहाँ पर जैसे ही डिसइन्वेस्टमेंट प्लान की न्यूज़ निकल कर आ रही थी, जिसके कारण कल तो शेयर्स के अंदर चार से साढ़े चार परसेंट की तेजी थी ही, लेकिन कल मार्केट क्लोज होने के बाद में जैसे ही यहाँ पर डिसइन्वेस्टमेंट की यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आई, उससे आज मार्केट के ओपन होते ही आईडीबीआई बैंक के अंदर आपको लगभग नौ परसेंट की तेजी देखने को मिली है। Union cabinet on Wednesday gave approval for the strategic disinvestment and transfer of management control in IDBI Bank. The Cabinet Committee of on Economic Affairs chaired by Prime Minister Shri Narendra Modi. यहाँ पर हमें अप्रूवल देखने को मिल रही है, जो कि यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर से भी अप्रूवल आ गई है, जिसमें उन्होंने कह दिया है कि approval for strategic disinvestment along with transfer of management control in IDBI Bank Limited, the centre said in a statement. The extent of respective shareholdings to be dis devastated by GOI and LIC, यानी कि government of India and LIC यानी कि life insurance company, shall be decided at the time of structuring of transaction in consultation with RBI. इसी के साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एलआईसी अपना कितना मार्केट यहाँ पर स्टेक करती है, यानी कि कितना होल्डिंग्स यहाँ पर आईडीबीआई अंदर, आईडीबीआई के अंदर स्टेक करती है। तो आप जब इस न्यूज़ को पढ़ेंगे तो इससे पता लग जाएगा the government currently owns a 45.48% stake in IDBI bank while life insurance corporation यानी कि LIC owns 49.24% controlling stakes in the lender. In 2019 the state owned life insurance infused rupees 21,624 crore into the bank. LIC is currently the promoter of IDBI bank. जी हाँ दोस्तों, ये लाइन ध्यान रखिएगा, LIC is currently the promoter of IDBI bank with management control and the government is the co promoter. तो यहाँ पर आईडीबीआई बैंक के अंदर एलआईसी जो है वो यहाँ पर प्रमोटर है और जीओआई यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो यहाँ पर को प्रमोटर है, क्योंकि एलआईसी का जो यहाँ पर स्टेक है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से यहाँ पर कहीं ज़्यादा है। साथ ही साथ LIC board has passed a resolution to effect that LIC may reduce its share holding in IDBI bank limited through divesting its stake along with strategic stake sale envisaged by the government with an intent the equivalent management control and by taking into consideration price, market outlook, statutory stipulation and interest of policy holders, the statement mentioned. Ultimately हम बात करें तो यहाँ पर जैसे ही डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आई है, जिससे आईडीबीआई बैंक के अंदर बहुत अच्छी न्यूज़ आपको देखने को मिली है और एक पॉजिटिव इंपैक्ट आपको इसके अंदर क्रिएट होता हुआ देखने को मिल रहा है। ये तेज़ी आगे भी आपको कंटिन्यू रहने को देखने को मिल सकती है। तो यदि आप आईडीबीआई बैंक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए बहुत सही हो सकता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से यह बैंक अब आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बनाकर देख सकता है, क्योंकि प्राइवेटाइजेशन और डिसइन्वेस्टमेंट के बाद में इसके अंदर बहुत बड़ी तेजी यहाँ पर बन सकती है। और सिर्फ मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ कि आप इस न्यूज़ को देखकर इस शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। मैंने आपके साथ इस शेयर के यानी कि इस कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स भी आपके साथ शेयर कर चुका हूँ मैं। इसके अंदर काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट आपको क्वार्टर थ्री के कंपेयर में क्वार्टर फोर में देखने को मिल रहे हैं। At the end final decision आपका होगा, आप इस शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या नहीं। लेकिन उम्मीद है आपको ये वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।